नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की इनसाइड स्टोरी के साथ मैं हूँ भविष्य त्यागी। राजस्थान के चुनावों को देखते हुए प्रियंका गांधी कांग्रेस के लिए ड्राइविंग सीट पर नजर आ रही हैं। कल यानी कि 25 अक्टूबर को फिर एक बार प्रियंका राजस्थान के दौरे पर आ रही हैं। पूरी खबर आपको बताएंगे और बताएंगे इस खबर की पूरी इनसाइड स्टोरी भी। साथ ही सचिन पायलट को कांग्रेस पार्टी ने टिकटों में तो तरजीह दी, लेकिन पायलट के समर्थक ही उनकी परेशानी कैसे बढ़ा रहे हैं यह भी आपको बताएंगे। वहीं बीजेपी के सांसदों को उनके ही बयान ने परेशान कैसे कर दिया है, परेशानी में कैसे डाल दिया है, इसका भी जिक्र आज इस इनसाइड स्टोरी में करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात प्रियंका गांधी की, जिनकी भूमिका राजस्थान चुनाव को लेकर बदलती हुई दिख रही है। राजस्थान में प्रियंका अब ज्यादा मुखर नजर आ रही हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले एक महीने में प्रियंका गांधी कल तीसरी बार राजस्थान के दौरे पर आएंगी। हालांकि चुनाव है, ऐसे में कांग्रेस के तमाम नेता, मल्लिकार्जुन खड़गे हों, राहुल गांधी हो, तमाम नेताओं की सभाएं राजस्थान में प्रस्तावित हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि सबसे ज्यादा सभाएं प्रियंका गांधी की ही होनी है। अब देखिए, 10 सितंबर को टोंक में तो 20 अक्टूबर को दौसा जिले में प्रियंका गांधी ने सभा की थी और अब झुंझुनू के अरडावना में उनके कार्यक्रम की तैयारी की जा रही है। ये तीनों ही क्षेत्र सचिन पायलट के प्रभाव वाले माने जाते हैं। और कल प्रियंका पूर्व केंद्रीय मंत्री शीशराम ओला, जो गहलोत सरकार में मंत्री बृजेंद्र ओला के पिता थे, उनकी प्रतिमा का अनावरण करेंगी। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर प्रियंका का रुख राजस्थान को लेकर क्यों बदला है। दरअसल पिछले साल कांग्रेस पार्टी ने हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक में बड़ी जीत के साथ सरकार बनाई और इन दोनों ही राज्यों में प्रियंका गांधी की भूमिका काफी अहम बताई जा रही है। हिमाचल प्रदेश के चुनाव के दौरान राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी, जिसमें वो व्यस्त थे और उनके बिजी शेड्यूल के चलते ही और इस स्थिति में कांग्रेस के प्रचार प्रसार में प्रियंका ने भरपूर योगदान दिया, जिसके नतीजे जीत में तब्दील हुए। इसी तरह कर्नाटक चुनाव में प्रियंका पार्टी की स्टार कैंपेनर थी, वहां भी कांग्रेस को बड़ी जीत हासिल हुई। कांग्रेस से जुड़े सूत्र बता रहे हैं कि प्रियंका की सभाओं के लिए हर विधानसभा सीट पर डिमांड है और पार्टी की भी यही कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा सीटों पर प्रियंका की सभाएं कराई जा सकें। इसके पीछे की वजह यह है कि प्रियंका की कई बातों को लोग गंभीरता से लेते हैं। प्रियंका गांधी ने हिमाचल और कर्नाटक में लोगों से जो वादे किए, उन्हें सरकार बनते ही निभाया भी गया। जनता से कनेक्ट बना पाने में प्रियंका काफी कामयाब साबित हुई। यूपी के चुनाव के दौरान प्रियंका ने ओल्ड पेंशन स्कीम का वादा किया था। समाजवादी पार्टी की तरफ से अखिलेश यादव ने भी इस वादे को दोहराया था। हालांकि पार्टी, कांग्रेस पार्टी यूपी में सरकार नहीं बना पाई, लेकिन राजस्थान में सीएम गहलोत ने मार्च 2022 में बजट पेश करते हुए ओपीएस लागू करने का ऐलान कर दिया। इसके बाद कई कांग्रेस शासित राज्यों में इसे लागू किया गया। जनता से कनेक्ट कर पाने की बड़ी वजह में एक यह भी है कि प्रियंका गांधी की भाषण शैली अपनी दादी इंदिरा गांधी से काफी मेल खाती है। लोग प्रियंका गांधी में इंदिरा गांधी की झलक देखकर उनसे कनेक्ट कर पाते हैं, इसलिए भी प्रियंका कांग्रेस पार्टी के लिए एक ट्रंप कार्ड की तरह है। अब सुनिए सतीश पूनिया साहब क्या कह रहे हैं, क्योंकि बीजेपी के लिए भी प्रियंका गांधी राजस्थान में एक चुनौती बन सकती है। कांग्रेस पार्टी अच्छी तरह से जानती है और उतनी ही अच्छी तरीके से बीजेपी भी जानती है, इसलिए बीजेपी प्रियंका के दौरे को लेकर हमलावर हो गई। जरा सुनिए।
झुंझुनू आ रही है, दूसरी सभा है पिछले एक सप्ताह में, किस तरह देखते हैं इन चुनाव में?
पिछली बार निवाई में आ गई तो चुनाव की आचार संहिता का उल्लंघन किया, प्रधानमंत्री जी के पद का अपमान किया, झूठ का बयान किया और अभी तक राजस्थान की जनता प्रियंका गांधी से पूछ रही है कि आपने ही कहा था लड़की हूं लड़ सकती हूं, तो क्या राजस्थान की प्रतिदिन होने वाले सत्रह बलात्कार से पीड़ित महिलाओं के लिए वो लड़ रही हैं क्या? सिर्फ एक लाइन में जवाब दे दें कि राजस्थान की महिलाओं की सुरक्षा और सम्मान कब होगा, इसका जवाब दे दें। पिछले पांच वर्षों में जिस तरीके से उत्पीड़न की घटनाएं महिलाओं के प्रति हुई हैं, ऐसा देश और दुनिया में कहीं नहीं हुआ कि जिंदा भट्टी में झोंक दिया गया हो, रोटी के लिए अस्मत ले ली गई हो, किस तरीके से जिंदा जला दिया गया हो, ये सारी घटनाएं राजस्थान में हुई हैं। आंख नीचे बैठी रही। अब वो दोनों भाई बहन प्रचार के लिए आते हैं, लच्छेदार बातें करते हैं, पर मुझे लगता है कि राजस्थान की जनता अब इनके झूठ को समझ चुकी है और किसी तरीके से उनको राजस्थान की जनता ने सुनने में इच्छुक है, न देखने में इच्छुक है।
तो प्रियंका गांधी को लेकर बीजेपी भी गंभीर है और इसका सीधा सीधा ये मतलब है कि प्रियंका गांधी की वजह से जिस तरह से हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक में कांग्रेस पार्टी को जीत हासिल हुई है, अब वही उम्मीद कांग्रेस पार्टी राजस्थान में राजस्थान में भी प्रियंका गांधी से कर रही है और हर एक विधानसभा सीट से उनकी सभाओं की रिक्वेस्ट भी पार्टी को मिल रही है। पार्टी की तरफ से कोशिश ये है कि ज्यादा से ज्यादा यानी अधिकतर सीटों पर सभाएं प्रियंका गांधी की कराई जा सकें, क्योंकि प्रियंका गांधी जो ट्रंप कार्ड कांग्रेस पार्टी के लिए है, अब वो ट्रंप कार्ड आने वाले समय में कांग्रेस के लिए सत्ता रिपीट करा पाने में कामयाब हो पाएगा या नहीं, यह आने वाला वक्त बताएगा। खैर, बात सचिन पायलट की, जो टिकटों में मिली तरजीह के चलते खुद को एक बार फिर राजस्थान में पार्टी के भविष्य के तौर पर जरूर देख रहे हैं।
लेकिन उनके समर्थक सुरेश मिश्रा जयपुर के पूर्व जिला कलेक्टर अतर सिंह नेहरा के साथ बीजेपी में शामिल हो गए। सुरेश मिश्रा ने कांग्रेस पर तुष्टिकरण के गंभीर आरोप भी लगाए। अब सवाल यह है कि पायलट समर्थकों में असंतोष क्यों बढ़ रहा है? क्या सीएम गहलोत के दांवपेच और कांग्रेस आलाकमान के साथ लगातार चल रहे नेगोशिएशन के चलते क्या पायलट अपने समर्थकों को समय नहीं दे पाए, या फिर उनके समर्थक जो हैं नजरअंदाज उन्होंने महसूस किया? नतीजतन अब पायलट समर्थक पाला बदलते नजर आ रहे हैं। लेकिन पायलट अपने समर्थकों पर कितना कंट्रोल रख पाएंगे चुनावों तक, यह भी देखना होगा। वहीं अब बात बीजेपी सांसद महंत बालकनाथ की, जिनके एक बयान ने उनके लिए तो मुश्किल खड़ी ही कर दी, बल्कि बीजेपी के लिए भी फजीहत का माहौल बना दिया। सांसद साहब को बीजेपी ने अलवर की तिजारा सीट से विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी बनाया है। अब सांसद साहब आने वाले चुनावों के लिए प्रचार प्रसार में इतना मशगूल हुए कि अति उत्साह में ऐसा बयान दे दिया जिससे पार्टी के साथ साथ चुनाव आयोग की साख तक पर सवाल हो गया। सांसद बालकनाथ ने कहा कि इस बार अगर किसी गांव में 1440 वोट हैं तो वहां 1450 वोट डाले जाएंगे। इलेक्शन कमीशन जांच कराता रह जाएगा। खैर, इस बयान से बीजेपी ने तो किनारा कर लिया, लेकिन चुनाव आयोग ने सांसद महोदय को नोटिस जारी कर जवाब मांग लिया है। खैर, चुनावी दौर है, बयानों से लेकर जनसभाओं का जोर है। इन तमाम खबरों पर हमारी नजर है। आपको आज की इनसाइड स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। राजस्थान से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें TV9 Rajasthan और बेल आइकन दबाना न भूलें। नमस्कार।